तो अगर हम बात करें इस पूरे के पूरे खेस में, तो क्या होता है, कि polypeptide and peptides में, खर्शा करेंगे, तो peptides के कुछ important चीज़े mention की गई है पहली, कि peptides या proteins जो होते हैं, वो होते क्या है, they are the short, they are the short polymers of the amino acids. जब मैं peptide की बात करता हूँ, proteins जो होते हैं, वो थोड़े बड़े होते हैं, peptide थोड़े छोटी-छोटे fragments होते हैं, तो amino acids जो होते हैं, वो पहले peptides बनाते हैं, और peptides जो होते हैं, वो मिल के प्रोटीस बनाते हैं, तो basic चौर्पे, जो peptides होते हैं, they are the short polymer of the amino acids, और amino acids क्या हैं मोनो मर्ग है तो अमीनो इसे मोनो मर्ग से जो short polymer बनता है वही आपका peptide कहलाता है ठीक है peptide के उपर जब बात करने के कोशिस करते है ठीक है तो peptide consist of 2 to 50 amino acids peptide जो है लगभग 2 amino acids चले के 50 amino acids का हो सकता है अब इसमें कितने amino acids को किस category में fall off करेंगे उसके उपर चल्चा करेंगे and these peptides जिसमें amino acids दो से पता हो सकते है वो amino acids जिस link जिस bond से जुड़े होते है they are linked by the peptide bond जिस bond से जुड़े है वो है peptide bond एक amino acid एक जो है दूसरे amino acids से peptide bond से जुड़ा होता जिसको दूसरे सब्दों में बोलते है amide bond याद रहे कि amide bond और भी जगहों पे होता है naturally कई सारे और carbohydrates के cases की जुड़ते है या lipids जुड़ता है तो भी बनाता है amide linkage आपने fatty इसी ड़र पढ़ा होगा तो उसमें जो lipid link proteins होते है उन lipid link proteins में जो आपके एक important किस्सा आता है जिसको बोलते है miristic acid miristic acid जो होता है वो जुड़ता है आपके proteins के साथ और proteins का जो end terminal होता है उस पे जो glycine होता है glycine का ही amino group जुड़ता है miristic acid के carboxlic acid से और जो linkage बनाता है वो बनाता है amide linkage उस linkage को आप peptide नहीं बोल सकते है क्योंकि वहाँ पे दोनों जो groups involved हुए थे bond formation में उसमें एक fatty acid था और एक amino acid था और इसलिए वो linkage amide linkage से बोला जा सकता है peptide linkage नहीं बोला सकता है peptide linkage आप तभी बोलेंगे जब कि दोनों के दोनों जो groups bond बनाने में involved हो रहे हो दोनों ही amino acids है और वो linkage प्रोटीन में या peptide बनाने में यूज किये जा रहे है ना कि कुछ और बनाने है इसलिए ऐसे को आप peptide बोलते हैं तो peptide is nothing this is simply amide linkage बट ये जो है आपके कहां पे present होते हैं अब कोई भी protein जो synthesize हो रहे है या कोई भी जो चीज़े हो रहे है वो ribosomal और नॉन-ribosomal दोनों synthesis हुरे क्योंकि आप किसी भी protein को synthesize करते हैं तो हर protein गेडूरी होई कि आप ribosomal synthesize करें कुछ proteins जो होते हैं वो नॉन-ribosomal manner में भी synthesize होते है और कुछ तो ऐसे होते हैं जो कि आप chemically भी synthesize कर सकते हैं It is not necessary कि आपको ribosome देनी की ज़रुवत कोई तो although non ribosomal protein को भी synthesis होती वो थोई rare होती लेकिन protein या peptide दोनो nature के हो सकते वो ribosome से भी बने हो सकते और नहीं भी बने हो सकते cyclic और linear दोनों ही जो है nature आप mention थे वोट दस इप मीज़िक और linear का क्या मतलब है यह लिए हम चर्चा करेंगे कि आपके ली क्या हो जाता है इसके बाद इसके दो example से जैसे एक डाई peptide है इस पैरेटेम इस प्राई peptide है glutathione इसके उपर हम चर्चा करेंगे future में लेकिन जो मैंने थोड़ी basic चीज़े अभी बताईए अभी सिर्पहानी का जो है वो आगमन हो रहा है थेले मैंने बात किया था short polymers of amino acid अगर amino acid जो की एक monomer है एक दूसरे amino acid से bond बना ले पोवैलेंट bond बना ले, amide bond या peptide bond बना ले तो वो जो एक amino acid डूसरे से जुड़ेगा धिरे धिरे वो peptide बनाएगा और दो amino acid के बीच में जो bond बनता है वो है peptide bond अब इसी peptide का जो amino acid का number हो सकता है वो दो से लेके एक amino acid कभी भी peptide नहीं हो सकता है तो तो वो single amino acid है इतने जो है peptide bond बना सकते है, दो भी हो सकता है, तीर भी हो सकता है, चार भी हो सकता है, पास भी हो सकता है यह depend करता है कि ऐसा हो सकता है, यह जो है ribosomals भी हो सकते है, non ribosomals भी हो सकते है they can form from standard amino acid या आप non standard amino system भी बने हो सकते है यह cyclic भी हो सकते है, linear भी हो सकते है, और dipeptide, tripeptide ऐसी चीज़े भी हो सकते हैं, अब मुझे बात बताइए कि अगर मेरे पास, अगर मेरे पास जो है, दो amino acid से, जब हम जोडते हैं, तो दो amino acid के बीच में एक peptide bond, यहाँ पर देखें, यह है amino acid 1 और यह है amino acid 2, इन दो amino acid के बी 2 से एक और जूर जाएगा, तो यह हो जाएगा amino acid 3, और अगर 3 amino acid है, उसके बीच में हो जाएगा एक another peptide bond, कुछ इस तरीके से जो है amino acid की chain नजर आती है, अब मुझे बताइए कि अगर मैंने 3 amino acid के बीच में 2 peptide bond sow किया हुआ है, तो यह कैसा peptide कहलाएगा, आपका di peptide हैट tripeptide bond यहाँ पे 2 है और amino acid 3 है, तो आप इसको क्या बोलोगे, याद रहे कि यह है tripeptide, कई सारे जगों पे, अगेर मैं इसलिए ऐसी चीजों को mention करता हूँ, कई सारे जो है मैंने YouTube पे वीडियो देखा, वैसे ही आजकल लोगों को पास बहुत ज्यान है, ठीके हर जगा उस ठीक है, ऐसा कुछ देखा होगा आप में, ऐसे सारियां, तो आप motivated हो जा रहे हैं और बहुत सारे लोग ज्यान का प्रदर्शन कर रहे हैं, बट उन ज्यान के प्रदर्शन में जो है tripeptide, यानि इसको लोग बोलता है कि pin peptide bond पे, क्योंकि यह peptide लिखा है तो इस peptide का मतलब लोग peptide bond समझ लेते हैं, बट यहाँ पे यह जो numbering होती है, यह numbering peptide bond के basis पर नहीं होती, किसके basis के होती है, amino acid के basis पर, कितने amino acid involved है उस peptide में, क्योंकि यहाँ पे amino acid जो involved है, वो है आपके 3, इसलिए आप इसको क्या बोलोगे, जो है die, फिर उसके बाद try 2 होगा, तो die होगा और 3 हैं, तो आप उसको क्या बोलोगे, try peptide, और 4 हो जाएगा, तो फिर क्या बोलोगे, tetra peptide बोलोगे and so on, इस तरीके से amino acid का classification जो है वाफ, mention कर सकते हैं, तो अगर मैं amino acid के classification की बात करता हूँ, तो amino acid को मैं classify कर सकता हूँ, die, try, tetra, penta, hexa, hepta, octa, nona, deca, 10 तक कुछ ऐसे कह कहानी चलेगी, कैसी कहानी उसको आप बोल सकते हैं बोलो होगा तो DO 2 होगा तो di, 3 होगा तो trie, 4 होगा तो 53, 5 होगा तो पेंटा, 6 होगा, यह मैं bond की बात कर रहा हूँ या मैं यह aminus için की बात कर रहा हूँ, इसके बाद जाओगे तो 1 डेका, 2 डेका, ऐसे करकर के नाम आ जाता है, बट उतना जादा जादी की ज़रूत नहीं है, यह है अगर 2 amino acid है तो डाई, 3 है तो ट्राई, 4 है तो टेपका, 5 है तो पिनका, 6 है तो हिपसा, 7 है तो हिपसा, 8 है तो ओक्षा, 9 है तो नोना, and 10 है तो देखा, this is all about the amino acid number, कितने amino acid का involvement है, अगर 2 amino acid है तो डाई पेप्टाइड, 3 है तो ट्राई पेप्टाइड, 4 है तो टेटरा पेप्टाइड, 5 है तो पिनका पेप्टाइड, 6 है तो हिपसा पेप्टा, 8 है तो वक्ता, 9 है तो नोना, and 10 है तो देखा, ठीक है तो अगर मैं 2 amino acid की बात करेंगे, तो दो amino acid के बीच में एक पेप्टाइड बॉन होगा, तो ऐसे पेप्टाइड को क्या बोलोगे, डाई पेप्टाइड, इसका एक बहुत common example हम आगे डिस्कस करेंगे, आपने एक artificial sweetener का नाम चुना होगा, इस्पैरेटेम का, और इस्पैरेटेम जो है, आज कल जो sugar-free चीजे नजार आते हो, उसमें इसका बहुत commonly used होता है, sugar-free, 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 asparatame का काफी जो है use होता है, we'll discuss कि ये dice, asparatame का खशी होता है, और सिर्फ इस्पैरेटेम ही और दी examples लेखेंगे, try peptide में आपके कितने amino acids होंगे, three amino acids, और इन तीन amino acids के बीच में कितने pept tight bond होंगे, वो होंगे आपके दो, तो ये कैसे कहले, इसका एक example आप पढ़ते है, glutathione, glutathione, एक natural tripeptide है, एक natural tripeptide है, मतलब ये एक antioxidant की तरफ काम करता है, हमारी body में पाया जाता है, हम इसके बारे में भी चर्चा करेंगे, detail में, मैं सिर्फ आपको classification बता रहा हो, तो वहा than 2 से लेके less than 20, मतलब amino acid का जो number है, वो 2 से 20 के rangement, 2 to 20, तो आप ऐसे को show करते है, that is going to be oligopeptide, क्या कहलाएंगे, आप इसको oligopeptide कहेंगे, और अगर 50 से जादा, जो अपने 50 amino acid show किया था, अगर उससे जादा amino acid का number हो जाए, तो ऐसा क्या कहलाएगा, polypeptide, they are going to be the polypeptide, amino acid का number decide करता है, कि आप उसे किस category में रखेंगे, oligopeptide में की polypeptide में, अगर 2 से 50 के बीच में, 2 से 20 या 2 से 50 भी रखोगे, तो कोई ज़्यादा tension की बात नहीं है, अगर 2 से, जो है basic तो आपे 2 तो लेके मैं 50 कर रखो, तो ये oligopeptide की category में fall off करेगा, और अगर मैं बात करता ह हूँ, आपके polypeptide की तो 50 से जादा, जैसे कुछ amino acids, जैसे अगर हम बात करते हैं, इंसुलीन में, इंसुलीन में alpha chain, beta chain में 141 amino acids होता है, एक में 146 amino acids होता है, तो आप ऐसे कैसे सो कर सके हैं, उनको आप polypeptide बोलोगे या polypeptide बोलोगे? polypeptide, और यही polypeptide ही क्या बनाते हैं, polypeptide ही क्या बनाते हैं, proteins, तो जो protein आप बोलते हैं, तो protein are basically polypeptide, they are not the oligopeptides, जितने भी functional proteins आप देखते हैं, nature में जो present है, या जो कोई भी एक biological function परफॉर्म करता है, they are basically polypeptides, मतलब उनमें अमीनोसिक का नंबर 50 से जादा होना चाह उन अमीनोसिक को तोड़ के आप छोटे-छोटे oligopeptide बना सकते हैं, लेकिन आपका mostly functional protein, I repeat, mostly functional protein होते हैं, those functional protein are basically polypeptide, so peptide क्या है, peptides are the polymers of amino acids, जिसमें 2 से लेके 50 तक अगर अमीनोसिक का नंबर है, तो oligo की category में रखेंगे, और 50 से जादा है तो poly की category में रखेंगे, और oligo में भी 2 से 10 का नाम कुछ इस तरीके से चलेगा, अगर 2 अमीनोसिक से तो try tetra, fenda, something like that भी ध्यान रखेंगे, यहां तक basic चीज़े सबज में आई क्या, बोलो, फिक है, यह तो बदी बेस चल रहा है, peptide, जैसा मैंने बताया, कि peptide के उपर आप बात करें तो amino acid कुछ इसी तर तरीके से protease जो है वो जुड़े रहते है, जिसमें एक amino acid residue होगा, दूतरा amino acid, तीसरा amino acid, इस तरीके को होगा, जो पहला amino acids होगा, उसका internal free रहेगा, और जो last वाला होगा, उसका internal free रहेगा, but how इसके बारे में भी बात करेंगे, there is two terminologies you need to remember, one is generally amino acid, अगर कही पे सिर्फ यह लिखा है amino acid, अगर कही पे सिर्फ किसी literature में amino acid लिखा है, तो इसका मतलब है कि यह क्या लिखना चाहरा है, कि amino acid present in the free form, मतलब अभी उसने peptide bond नहीं बनाया, अभी उसने peptide bond नहीं बनाया है, इसके बाद हो सकता है कि एक literature में एक word जूड जाता है amino acid residue, यह बहुत specific term है, residue, residue का मतलब है जैसे आप पहले अगर ऐसे आवारों की तरह घूम रहे हैं, तो आपको कोई डी title मिलता है, जैसे आप किसी जगह पे रहने लगते हैं, तो उसका title आपके साथ कि आप यहां के resident है, उसका अधार काड़ बन जाएगा, तो यहां के amino acid जब किसी protein में include हो जाता है, तो उसका अधार काड़ बन जाता है, उसके अधार काड़ के नाम के तरह के क्या है, residue, मतलब ऐसा amino acid क्या होगा, it is present in, या binded form होगा, यानि कि यह जो है, आप बोल सकते है, present in proteins, यह protein में present है, या peptide में present है, सबज में आ रहा है क्या, कि amino acid residue अगर मैंने बोला, जैसे यहां के दे मतलब they are incorporated as a peptide, they are not present in the free form, that's why you are saying that they are the amino acid residue, टीक है, तो amino acid दो form में बोले जा सकते हैं, किसी किसी के मन में आ रहा होगा, आखिर में यह जो बना है, यह structure बनता कैसे है, मैं अगर थोड़ा सा बुद्धी विवेक का प्रयोग कर वाओ, अब पिछले जनाम में जाके देखिए जब पिछले जनाम में हमने amino acid पढ़ा था, तो उस amino acid में क्या था, एक जो है आपके पास C alpha carbon था भाई, one is the C alpha carbon, और इस C alpha carbon से एक तरफ जुड़ा होता है COOH group, ठीक है, तो एक C alpha से एक तरफ होगा proton, एक तरफ होगा amino group, एक तरफ होगा उसका R group, R group कुछ भी हो सकता है, जो इसका जो है आपका carboxylip और इसका जो है amino group, तो एक amino acid का amino group और डूसरे amino acid का carboxylip group जो है इनी दोनों के बीच में bonding का formation है, इनी दोनों के बीच में bonding का formation है, अगर मैं इसको classify करने की थोड़ी सी process करूँ, तो amino acid को आप ऐसे बोलते हैं, that is NCC, देखो जब भी amino acid को classify करोगे तो आप क्या बोलोगे एन, सी, सी बोलोगे, ठीक है? तो अब मैं NCC के उपर बात कर रहा था तो इस NCC में यह देखो NCα C इस NCC को आप बोल सकते NCα C है यह एक आपका पहला अमिनोसिद है इस इसन पाप भर अमिनोसिद है तो क्या यह थैल में अभर बात करो तो ज़गा सा यह देखे D type of L type of Aminocyb यह भी है इसका अमिनो गुप अब बात करो देखो यह है N Ca C और यह जो C alpha है यह बेसिक तोर पे amino group से जुड़ा हुआ है amino group से इधर से जुड़ा हुआ है और इस second amino acid this is your second amino acid second amino acid का amino group और first amino acid का carboxly group यह दोनों आपस में जुड़ा है और यह जुड़के क्या बना रहा है peptide bond और यही है peptide bond this c o n h यही है c n वाला जो bond है this is peptide bond अगर यह देखोगे तो यहां पे peptide bond है यह इस तरीके से जो है आप 2 peptide bonds रूचाज़ा है अगर आप इस structure को देखोगे तो यह एक tripeptide है क्या मैं इस structure को बोल सकता हूँ it is a tripeptide yes or no it is a tripeptide क्यू tripeptide मैंने बोला because three amino acids are there और three amino acids में कितने peptide bond है जनाब two peptide bonds I can simply say one important thing कि अगर n number of amino acids हो क्योंकि नाम का जो nature है वो n से है तो number of peptide bond जो है वो n-1 हो जाएगा अगर n amino acid हो तो हम peptide bond को बोलेंगे n-1 बस लेकिन मैंने आपको थोई देर पहले चर्चा किया था कि peptide can be linear or circular as well can you tell me कि this is a linear peptide और circular peptide linear peptide why we say it is linear peptide because the n-terminal and the c-terminal is free जब n-terminal और c-terminal free हो तो वो linear होता है जैसे DNA में होता 5' और 3' जब दोनों free होते है तो linear DNA होता है दोनों जोड़के circular हो जाए जिसमें कोई free in now तो circular हो जाता है बैसे peptide भी तो है n और अब इसको amino group इस carboxly group से भी तो जो है जोड़ सकता है हो सकता है किसी बज़र से यह circular peptide बना ले तब peptide bond जो है वो कैसे भी हो सकते है या peptide का structure linear भी हो सकता है circular भी हो सकता है yes or no तो let me tell you one important thing that peptide can be linear और circular and you have to remember this peptide जो है मैंने क्या बोला यह linear भी हो सकता है और peptide जो है वो circular भी हो सकता है अब linear को अगर मैं बात करूँ तो linear का मतलब है कि यहाँ पे N terminal या amino terminal and the C terminal जब भी N और C लिखा जाता है what does it mean N का मतलब होता है N as B plus terminal N अगर यह लिखा जा रहा है तो C O H terminal ठीक है ना short form में मैं N ही लिखूंगा इसका मतलब यह नहीं कि N का मतलब से एक nitrogen है ठीक है इसमे N terminal और C terminal क्या होंगे 3 होंगे और circular में यह दोनों कैसे होंगे N terminal and C terminal यह आपस में क्या बना देंगे Peptide Peptide Bond यह आपस में ही Peptide Bond बना देंगे चलिए देख लो मैंने क्या बोला इहां पर ठीक है तो amino acid की जो है कहानी पढ़ रहे थे और मैंने यहां पर सोके देखो amino acid एक amino acid दूसरा amino acid तीसरा amino acid चार amino acid इसका मैंने C terminal free कर दिया और इसका N terminal free कर दिया अब आपने कहा कि चलो ठीक है यह amino acid आ गया अब इस amino acid में कितने amino acid इस peptide में कितने amino acid तो कर रहे है amino acid यहां तो देखो कि तो चार है और peptide bond कितना है 3 है linear के case में क्या peptide bond का formula यह नहीं होगा n-1 where n is the number of amino acid yes or no amino terminal C terminal free है यह peptide bond देखो 1,2,3 है amino acid चार दिख रहे हैं circular बना किते हैं 4 amino acid का एक उससे जुड़ा हुआ है दूसरा amino acid फिर तीसरा और तीसरे जुड़ा चौथा अब अभी तक यह linear ही है जब इसका L-C terminal क्या बना ले आपस में peptide bond यह क्या हो जाएगा circular क्या हो जाएगा यह circular peptide हो जाएगा तो इसमें amino acid कितना सो कर रहे हो और peptide bond भी कितना है और तो मैं यहां पे peptide bond का formula यह नहीं लिख सकता हूँ peptide bond is equal to n not n-1 यह जितना amino acid होगा उतना भी कितने peptide bond होगा where n is the number of amino acid अगर आप मुझे बताइए इसी बिनापे कि अगर किसी peptide में मैंने उसका नेचर linear छोड़ो linear और circular तो case बना देंगे अगर उसमें 10 amino acid है तो linear peptide में उसके पास कितने peptide bond होगे 9 और अगर circular होगा तो 10 ठीक है यह कहानी आपके पास बन जाएगी तो अब कई लोगों के मन में आ रहा होगा कि ठीक है हमने समझ लिया peptide क्या होता है oligo peptide क्या है poly peptide क्या है याद रहे कि protein का जो functional form होता है वो oligo peptide का form नहीं होता वो किसका form होता है poly peptide का तो यह चीज आपके दिमाग में और भी होनी चाहिए कि oligo peptide और protein जो है वो कुछ तरीके से चाम करते हैं जब भी protein की बास्ति वार्टालाब आती है तो protein एक तरीके का poly peptide होता है यह oligo peptide नहीं होता और अगर जैसे मैंने poly peptide बोला तो इसमें number of amino acid कितना सो करोगे more than 50 शो करोगे ना number of amino acid more than 50 मैं अगर किसी भी एक example की बात कर लेता हूं जैसे insulin में alpha beta change होते है but whatever it is मैंने एक peptide को शो किया है ठीक है यह poly peptide यह नहीं एक protein है और इस protein को मैंने इसका शो किया है कि इसमें कितने amino acid शो किया मैंने 300 तो बताओ यह poly peptide है या oligo peptide है poly peptide है अब इसको मैं किसी enzyme से digest कर सकता हूं किसी ना किसी enzyme से digest करूंगा enzyme के example के तौर तो मैं future में भी पढ़ाओं वजह से आप trypsin का नाम सुनते हैं काइमो trypsin का नाम सुनते हैं यह सब पढ़ेंगे future में कैसे यह सब करते हैं पिलाल के तौर पे इन enzyme से digest किया यह बहुत specifically digest करेंगे तो इनको चोटे-चोटे चुट्रों में तोड़ेंगे बोलो अब यह जो fragments आइंजे मान लेता हो कि कोई 20 अमीनोसित का है कोई 40 अमीनोसित का है कोई 30 अमीनोसित का है approximation सभी का कुछ ऐसा आ रहा है तो can you say that कि यह जो polypeptide था यह polypeptide है जिसमें polypeptide में more than 50 थे लेकिन अब आप जो fragments बने इसको क्या बलोगे oligopeptide और यह oligopeptides को फिर further जो है आप study कर सकते हैं अगर आपको sequence सहिए amino acid का तो ठीक है अब मैं sequencing भी detail में आपको future में बताऊंगा कि कैसे करना है बट फिलहाल के तोर पे आपको protein oligopeptide और amino acid के sequence में difference clear होना चाहिए हर oligopeptide protein नहीं हो सकता functional नहीं हो सकता protein जो है वो functional form polypeptide के form में रहेगा और वो oligopeptide fragmented form में है और fragmented जो है amino acid के form में आ सकता है ठीक है इतनी वार समझ में आई अब फिर से दिमाग में यहीं आएगा एक amino acid डूसरे amino acid से जुडता कैसे है why one amino acid जो है join with the second amino acid तो अगेर मैंने आपको बोला था कि biological process में एक chemical phenomena होता है and that chemical phenomena is known as nucleophilic attack यह इसको पूरा का पुर एकदम सुत्र की तरह याद कर लो मंत्र की तरह nucleophilic attack जहां पे भी molecular mechanism की बात आई वहां पे कहीं न कहीं से nucleophilic attack घुम्फिर के हो रहा होगा यहां भी वही होता है धले ही खुद नहीं कर पाता लेकिन दूसरे से करवाया जाता है चलिए देखते हैं कैसे यह काम प्रिप्टाइड बॉन formation अपने आप नहीं होता energy जो है intensive process है लेकिन फिलहाल के तौर पर थोड़ा बात करने की कोशिश करते हैं अब यहां पर चर्चा हम करें तो थोड़ा घ्यान देने की कोशिश करिएगा energy जो है वह चाहिए attack करवाने के लिए तो मैं एक amino acid को यहां पर show किया हूँ इस amino acid में आ और कई बार एक question कई लोग पूछते है कि why L-amino acid cannot join directly with the D-amino acid in the translation उसका भी यही पर logic clear हो जाएगा अब खुश होतो कि L-amino acid है for example for example अगर मैं यही पर D-amino acid रखूँ तो D के बतलब उसका amino group कि इधर की तरफ हो जाएगा कि इधर की तरफ होगा भाई राइट साइड में और इधर की तरफ क्या होगा COOH अब यह बताओ कि यह COOH इस COOH से कभी भी बना पाएगा नहीं बना सकता ना अगर एक L और एक D कैसे अटैक कर सकते क्योंकि दोनों का group सेम आजाएगा कारवॉक्स लेक कारवॉक्स लेक सेम साइड होगा या तो amino अमीनो सेम साइड होगा इसलिए L और D नहीं जोड़ सकते इसलिए जो protein में इंक्वार्परेशन होता है mostly L होता है और यह मैं molecular biology में जब statement की बात करूँगा कि L होता है उसके पीछे केमिकली या बायोकिमिकली यही logic है क्योंकि D और L एक साथ ऐसे sequentially peptide bond बनाई नहीं सकते अगर एक L amino acid है तो उससे peptide bond बनाने के लिए दूसरा भी L होना चाहिए अब पहला D हो जाए तो दूसरा भी D हो सकता है लेकिन पहला D क्यू नहीं होता इसके लिए वहाँ बात करेंगे वह कैसे D नहीं हो सकता है अब मैं आगे चलता हूँ तो जैसा मैंने बताया कि peptide bond बनाने के लिए अगर पहला L amino acid है तो second should be the L amino acid as well L amino acid क्यों बोला क्योंकि amino group कि धर की तरफ है लेफ्ट साइड है यह मैं information बता चीक हूँ तीक है अब मुझे बताईए यहाँ पर पुल मिला जुला के इस amino group की बात करते है इस धर की बात करते हूँ तो यह nitrogen फुरा सा partially negative है कि नहीं है nitrogen partial negative है बतलब Electronegative है electron अपनी तरफ खीचेगा तो यह hydrogen पैसा फील करेगा partial positive इस oxygen इस और इस तरीके से कहानी एक बना सकते है इनके बारे में इसके बाद दूसरी चीज़ अगर मैं बात करूँ तो दूसरा condition यह भी होचता है कि कि मैं अगर amino group इस से और इस से धान रखे तो इसमें क्या होता है कि peptide bond formation के लिए यह जो group शूते हैं H और OH यह क्या कहते हैं यह कहते हैं कि भाई छोड़ो इस मोहमाया को हम दोनों मिल जाते हैं ठीक है और एक गाना गाते हैं क्या और वो गाना आपने सुना होगा कि मैं रं में ठीक हाट का। तो तो दे आर बेसिकली अब यह ड्रिकac करता है और यह यहां से इकलेगा इस तरीके से दूसेला इस चरीके से अगर यह नहीं समझ लेखो लोगं खेंगे यह एलेक्टपीक अटाइक है एक तो यह करिस्य सो कहते है और ट्री से इसके लिए हो इんな one जो टेखो फेली जाकर्यक देखो बुटेव. में नहीं आते हैं बैटा क्लास में फिर दुबारा कोश्चन मत पुछा करो नहीं तो अभी तो बच जा रहे हो फिड़ी तोड़ दूँगा 2-3 महिने बाद जब थोड़ा थोड़ा आगे आओगे ना जब लास्ट में चीज़े चलेंगे ना और फिर अगर ऐसा कोश्चन आय यह ऑक्सीजन तो है इस कारवन पर भी फार्टिल पॉजिटिव चार्ज क्रियेट करेगा ठीक है अब यह कहानी देखना जो में अटैक होता है यह तो है यह जो इनका है लेकिन यह अटैक नहीं करता है यह नाइक्रोजन जिसके पास एक लोन पेर है यह इस कारवन पूपर आटैक करेखने बिकाज आटैक के पास लोन पेर और इस पॉजुटिव के पास तो ऐसे अटैक को क्या बोलते है नीउक्लियो फिलिक अटैक यह नाइक्रोजन इस कारवन को कहता है कि इस ओयच को धोखा दे दो तीक है यह ओयच को जो है वो कर देते है आपने कभी कभी ऐसा सुना होगा ना बेसिक तोर पे आज को साधियों का सीजन चलगा और इससे ज़्यादा एजरावलेजी अच्छी हो ही नहीं सकती साधियों म होता है कि वो हसी मजाग और खुल के बाचित करनी पाते है या कभी-कभी रिस्ता देखनी जाते है तो अरे लड़का लड़की को थोड़ा समय चाहिए होता है तो वो कहता है कि एक काम करो तो मेरे दोस्त जाओ सालियों से मजाग करो तो उनको अधर निचा लेता है हाईड तो इस ले से बॉन्ड बना ले तो इस इस दा नुक्लियोफिलिक अटक जो कि कितना ब्यूटिफिली होता है बट यह अपने आप नहीं हो सकता इसके लिए एक एंजाइम की जरूरत होती है और उस एंजाइम का नाम होता है पेप्टाइडिल ट्रांस्फरेज यह पेप्ट यह 28S ribozomal RNA में होता है ठीक है तो यह एंजाइम इस अमीनो ग्रूप को प्रोवोक करता है कि भाई यार इनको निकालो इहां से आपस में बॉड्णिंग करो और काम बन जाएगा तो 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 दिले देखे ओच और इसकी कहानी जो है बन जाएगी यह ओच और एच निकल क कि बॉटर निकलेगा और जब यहां से बॉटर निकलेगा ऐख है आप यहां से करें कि उतर जो है डिकल रहा है तो दêts को क्या बोलते है कि दे hara स या следующ कीए ओंड यह संब बोलेंगे उसको बोलेंगे दी पानी जो है वहां से release हो रहा है, अब इस case के बाद यह जो bond बनेगा, किसके किसके बीच में बाद है, CO और NH, देखो, yes or no, तो यह जो है structure आ जाएगा, CO और NH के बिल चुमें, this bond is known as peptide bond, मैं इसको amide भी बोल सकता हूँ, लेकिन मैं इसको specifically peptide इसने बोल रहा हूँ, peptide bond is the amide bond present in the protein, simply, peptide bond, amide bond जो protein में present होता है, और वही है, यहाँ पर, यह दो amino से जुड़ गए, अब दूसरे amino acid का यह देखो, CO अच्छे, अब यह तीसरे amino acid के amino terminal से जुड़ेगा, और फिर वहां से एक water निकलेगा, और फिर bond बन जाएगा, जैसे आप स्वाहा के तर भी पा कहानी निकला, और फिर bond बन गया, तो इसके बाद जो है, इस तरीके से कहानी आगे चलती रहेगी, और यह amino acid जुड़ते चले जाएगे, जो पहला amino acid है, उसका amino group देखो, free है के नहीं है, the first amino acid, that amino group is free, है के नहीं है, तो इसको बोलते है, N-terminal free, और यही तो N-terminal free होता है, और जो ऐसे series में चलते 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 चलते, जो last amino acid बचेगा, उसका क्या free होगा, C-terminal, जैसे second का free है, वैसे last बाले का free होगा, तो last बाले का C-terminal free हो जाएगा, तो यह जो है, इस तरीके से आप C-terminal और N-terminal को show करते हैं, बोलो जना, आपको समझ में आ रहा या नहीं बीच में, जितने भी carboxylic acid और यह है, देखो, खतम हो जाए नहीं, इसलिए diprotik amino acid पर हम consider नहीं करते थे, या दारा कुछ titration वाली कहानी, तो इस तरीके से जो है, क्या बन रहा था, आपका peptide bond, एक बाद फिर से मैं बता जेता हूं कि यह जादा तर एक dehydration process है, और dehydration process का मत आपके यहाँ पर H2O जो है, वो remove होता है, अब उसके बाद जो है amino acid यहाँ पर residue बन जाते है, क्योंकि अब वो bond बना लिए तो अब वो residue बन जाएंगे, peptide bond का process एक endergonic process है, the formation of peptide bond यह एक endergonic process है, endergonic का मतलब वहाँ पर energy required होगी, यह energy release होगी, energy required होगी, exergonic होता तो release होती, endergonic का मतलब है energy required होगी, और जब energy required होगी, तो कितनी energy required होगी, वो energy होती है, plus 21 kJ per mole, कुछ-कुछ book में range भी लिखा हुआ है, इसलिए एक range मैं show कर रहा हूँ, plus 21 to plus 25 kJ per mole, अब मेरे धर पे धरना देने मत बैठ जाना, अगर कहीं के plus 22 या 22 दे रिया तो, है न, अगर 21 से 25 के बीच में कोई भी value है, तो वो value जो है, वो तुजिवल होगी, यानि कितनी energy इसको चाहिए, तो यह एक endergonic process है, and in this endergonic process, you require approximate plus 21 kJ per mole energy, समझ रहे हो, bond बनाने के लिए energy लग रही कि नहीं लग रही है, खर्च होता है पैसा जैसे वैसे ही, एक amino group दूसरा amino group, एक amino acid दूसरे amino acid से जुड़ता है, एक bond बनाता है, जिसको बोलते है peptide bond, peptide bond is nothing, it is just an amide bond, that is a C-O-N-H, जैसे C-O-N-H-2 को amide group बोलते है, जहाए C-O-N-H, that is the amide bond, और यह amide bond जो बनता है, वो दो amino acid के बीच में बनता है, जिसका एक का यूज होता है carboxlic group, और दूसरे का यूज होता है amino group, and these two groups, इसमें एक process होता है, जिसको बोलते है nucleophilic attack, and यह attack perform किया जाता है amino group से, carboxlic group के carbon पे, और यह attack perform करवानी के लिए, जो enzyme is possible है, उस enzyme के नाम है peptidal transferage, attack करते ही nitrogen carbon से एक amide bond बना जेता है, और साथ में H2O release हो जाता है, that is the dehydration process, and this process requires energy, यह condensation of peptide bond है, या hydrolysis of peptide bond है, condensation of peptide bond है, याद रहा कि condensation का मतलब होता है synthesis of peptide bond, क्या बोलोगे आप उसको, synthesis of peptide bond, जैसे condensation का मतलब है synthesis, और condensation में energy जरूरी है, लग रहा है कि energy release हो रहा है, ठीक है, energy लग रहा है, यहाँ पर delta G positive है, अभी आपको delta G पढ़ाया नहीं हूँ, future में आएगा, लेकिन मैं आपने अगर बच्पन में कभी भी basic delta G पढ़ा होगा, तो you know that, कि delta D कैसा होता है, delta D होता है positive B और negative B, अगर positive है तो यह कैसा होता है, non spontaneous होता है, पढ़ा है कुछ ऐसा basic, और negative होगा तो spontaneous, अब जो process non spontaneous होगा, उसका मतलब उसे energy देनी पड़ेगी, है न, जो spontaneous का मतलब अपने आप होने वाला, जो अपने आप नहीं हो रहा है, उसके लिए energy चाहिए, और कितनी energy चाहिए, 21 kJ पर में, टीक है, endergonic का मतलब energy required, और endergonic का मतलब energy released, यह कहानी जो है, वो आपके साथ रही है, तो यह था peptide bond का formation, अब आपको धुरे धुरे च पर एक water molecule release हुआ होगा कि नहीं, एक peptide bond के दोना, जब दूसरा तीसरे से जूड रहा होगा तो, एक और water molecule release हुआ होगा, है न, और इस तरीके से कहानी चल गए होगी, अरे बोलो yes or no, जितना peptide bond बनेगा, उतना ही water molecule release होगा, यह उससे जादा हो जाएगा, उतना ही release होगा, तो जितना peptide bond बनेगा, उसका formula मैं linear और circular के लिए बता चुका हूँ, तो मैं वही चीज़ इसमें जगर mention करूँ, यगर मैंने peptide bond का formula n-1 लिखाया तो मैं यहाँ पे यह भी तो लिख सका हूँ कि number of s2o release, s2o release अगर linear peptide है तो क्या सो करोगे, n-1, जितना peptide bond उतना release linear के लि n-1, ठीक है, अब मुझे बताओ कि अगर 12 amino acid का linear peptide है, तो उसमें कितना water release होगा, कितना number water release होगा, 11 होगा, और अगर circular peptide होता हुआ ही तो ठीक है, तो मैंने क्या बताओ, peptide bond में, peptide bond दो amino acid के बीच का बड़ जुड़ने वाला bond है, जिसमें कि एक water molecule release होता है, energy consume होती है, और एक non spontaneous endergonic process है, जिसमें plus 21 to 25 kilo joule per mole energy required होती है, जरूरी होती है, जैसे साधी में दहेच चाहिए होता है, आजकल तो system बढ़ा चला हुआ ह और उसके बाद जो है, और सरकारी नोकरी होगी तो पक्ता 15-20 lakh fix है, है ना, तो यह जितने लोग बोलते रहते हैं कि मैं सरकारी नोकरी आए, दहज के खिलाप हो, वो सबसे ज़्यादा दहज लेता है, और यह सब कहानी चलती रहती है, फिलाल के तौर पे, UP बिहार में बड आपका release order, मैं required, required English जो बोलना हूँ, required का मतलब होता है, use order जरूरी हो रही है, ठीक है, चलो, दूसरा concept मैंने यहापे लिखा, peptide bond hydrolysis, मैं इसी के साथ peptide bond hydrolysis बना रहा हूँ कि अगर peptide bond बन चुका है, तो उसको तोड़ा भी जा सकता है, अगर कोई चीज बन जाती है, तो तो तोड़ा भी जा सकता है, और आप बताएए कि peptide bond hydrolysis, जो है वो, अगर peptide bond के बनाने में energy लगी है, तो peptide bond के hydrolysis में energy release होगी या लगेगा, ठीक है, मैंने एक amino acid को सो किया है, मैंने एक dye peptide को सो किया है, जिसमें मैंने एक peptide bond को यहाँ पे mention किया है, अब यह already peptide bond बन च और जब यह already peptide bond बन चुका है, तो इस already peptide bond में जब इसको तोड़ना हो, तो यह automatically spontaneous हो जाएगा, खुद तूप सकता है, ठीक है, energy जो है, वो basic कर पर रिलीज होगी, और इस process को बोलते हैं dehydration, यहाँ पर क्या होगा, hydrolysis में, sorry, dehydration का process नहीं सो करेंगा, यहाँ पर क्या सो करे hydration या hydrolysis, ठीक है, यह गलत लिखा हुआ है, मैं इसको लिख दे रहाँ, यहाँ पर S2O release रही होगा, S2O की क्या होगी, requirement होगी, S2O यहाँ पर चाहिए, तो S2O include होगा, जिसको बोलेंगे hydrolysis, और यह hydrolysis से, जो protons होते हैं वो जाएंगे और इस bond को तोड़ेंगे, तभी तो एक किसी का जो OH होगा, जब तूटेगा तो OH माइनस प्लस H प्लस आ जाएगा, और उसका H जो है वो nitrogen पे चला जाएगा, और OH माइनस नहाँ चला जाएगा, तो यह है hydrolysis, ठीक है, तो क्या, एक चीज़ दरा ध्यान देना, मैंने दो टम्स की बाद करी, condensation का मतलब क्या है, condensation का मतलब क्या है, condensation का मतलब है, synthesis, क्या जनाब, synthesis है condensation का मतलब, और यह synthesis कैसा process है, endergonic या exergonic, endergonic, ठीक है, spontaneous या non-spontaneous, non-spontaneous, ठीक है, कितनी energy होती है, लगभग plus 21, ठीक है, अच्छा, यह जो plus 21, यानि जो positive value हो रही है, यह positive value condensation में की hydrolysis में है, condensation में, अगर मैं hydrolysis की बात करता हूँ, ठीक है, यही पर मैं hydrolysis की बात करता हूँ, तो hydrolysis में synthesis होगा, या peptide bond का breakdown होगा, breakdown होगा, endergonic या exergonic, exergonic, spontaneous या non-spontaneous, spontaneous होगा, delta d की value प्लस होगी की negative होगी, और negative, generally, इसी के बराबर होता, लेकिन मैंने वो value लिखी नहीं, लेकिन इस फ्रॉप्सिम में 25 kJ की आसपर की होगा, जितना उसको बनाने में लगा होगा energy, जब उसको तोड़ोगे तो उतनी energy तो रिलीज होगी, लगभग लगभग, सीधी सिवा, तो यह कहानी जो है वो आपके hydrolysis और condensation की, कि प्लाइब बनाने का और तोड़दी का अलग-अलग conditions है, और दोनों confused मत होना, जब condensation synthesis होती है, तब positive energy है, और जब hydrolysis करते हैं, तो energy कैसा है, positive है, negative है, और ऐसे questions आपके साथ आ सकते हैं, ठीक है न, बोलो clear हुआ या नहीं हुआ, ठीक है, clear हो रहा है, ठीक है, आगे बढ़ते था और clear होगा, तो आपको, मैंने ये चीज़ सो करी थी, और मैं बता चुक इस form में किसी भी chain को लिखना हो, तो ऐसे लिखना है, कैसे, N C alpha C, एक amino shift, आप इसके बाद दूसरा क्या होगा, N C alpha C, फिर 3, N C alpha C, फिर 4, that is N C alpha C, N 5, N C alpha C, एक total कितने amino shift यहां पे है, 5 amino shift, 1, 2, 3, 4, 5, linear peptide है कि circular peptide है, this is your linear peptide है, और linear peptide है तो यहां पे peptide bond कितने बनेंगे पाँच amino shift में, 4, एक bond कौन सा है, यह, एक यहां पे CUNH, एक यहां पे CUNH, और एक यहां पे CUNH, यहां पे CUNH, yes or no, जोको पहला peptide bond, डूसरा peptide bond, तीसरा peptide bond, चौथा peptide bond, बोलो, पहले पढ़ना कुछ-कुछ, और जितने peptide bond होगे, उतना ही क्या release होगा, water molecule, तो मैं यह बता चुका हूँ कि number of water molecule should be the number of peptide bond, जितना peptide bond बनेगा, उतना ही water molecule release होगा, जो की अभी आपने पढ़ रहा थी, ठीक है, and क्या मैं number of energy release नहीं निकाल सकता, अगर एक bond के लिए, जैसे energy जो release होगी, याद रहा थी, एक bond के लिए कितनी energy की requirement लग रही थी, plus 21, तो number of peptide bond into plus 21, यही लिखोगे, तो कितना आएगा 4 into 21 का, 84 plus 84 kilojoule per mole, यह आजाएगा, ठीक है, चल, कुछ समझ में आया कि नहीं आया अभी तर, यह peptide bond की चीज़े जो सो कर रहे थी, तो इसमें मैंने जो चीज़े बताई थी, धरा ध्यान दो, कि जो यह bond बना था, वो कैसा bond बना था, non-co था कि पोवलेंट था, यह एक पोवलेंट था, इसलिए bond strong बनेगा कि बीट बनेगा, strong बनेगा, यह strong बनेगा, यह strong bond बनेगा, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा energy लेगी हूँ, and interaction of the COOH, यानि alpha-coach का किसे interaction हो था, alpha amino से mostly, but जरूर निकी हर बार हो, alpha-alpha इसलिए मैंने alpha सकता है, इसके बाद peptide bond का nature आप सो करते है, polar as well as planar, अब यह planar कैसा है, polar कैसा है, अभी मैं समझाओंगा, इस diagram से, don't worry about that, इस जो information के लिए, इसके बाद जो है, it is an endergonic process, endergonic का मतलब energy की requirement है या नहीं है, energy required है, energy required है, और कितनी energy required है जनाब, plus 21 kilojoule per mole, यह exact value है, लेकिन range की बाद करें तो 21 से 25 है, और hydrolysis के लिए यह क्या हो जाएगा, negative होगा की positive होगा, यह condensation के लिए, और hydrolysis के लिए, दोनों जो है ध्यान रहना, hydrolysis के negative, और condensation के लिए positive, और lifetime of the peptide bond in the proteins, जो peptide bond का lifetime होता है, approximately कितने सालों तक होता है, बहुत large होता है, लग सबग हजार सालों तक peptide bond की lifetime होता है, मतलब protein इतना जादा stable हो चकता है, सोच सकते हो, हजारों सालों तक protein जो है बहुता है, इसके बाद बात करने की कोसिस करते है, अब इसके पास CO है और NH भी है, peptide bond की characteristic हो ध्यान दो, इसके पास CO और NH यही था न, इसके इधर बाती के यह peptide bond है, और जब इस peptide bond को जहां से देखोगे तो एक ऐसा hydrogen है, जो nitrogen से जुड़ा हुआ है, और एक oxygen भी है, भले ही अगल बगल hydrogen bond ना बनाए, भले ही ना बनाए, लेकिन क्या यह आगे और कहीं तो जो peptide bond होगा, उससे वो hydrogen bond बनाने की tendency रखनेंगे की नहीं रखनेंगे, तो they can, they can form the hydrogen bonds, hydrogen bonds बना सकते हैं, यह hydrogen bonds बना सकते हैं, इन different bonds of the main chain, जो main chain आपके ऐसे चल वही थी, nc alpha c, nc alpha c, nc alpha c, nc alpha c, उसमें जो है, यह आपस में क्या कर सकते हैं, hydrogen bond बना सकते हैं, इसी से तो अलग-अलग structure डेवलप होते हैं, helix है, sheet है, ऐसे structure साब सो करते हैं, ठीक है, म है, कैसे बनेगा, इसा फ्यूचर में जिरे जिरे आएंगी, इसके बाद हम amino acid को residue बोलने लगेंगे, अगर वो peptide bond बना लेता है, तो यह मैं पहले ही बता जूँता हूँ, information clear है, कैसा है bond, covalent, interaction जो है CUH का और NH2 का हो रहा है, endergonic process है, plus 21 condensation के लिए है, hydrolysis के लिए negative हो जा अब सवाल आता है कि why it is planar, why it is partial double bond, कई बार जो है लोग पूछता है कि यह planar और partial double bond क्यों होता है, अब थोड़ा सा ध्यान दोगे, तो मैं structure को थोड़ा draw करने की कोचिस करना हूँ, समझ में आ जाएगा तो ठीक है, यह देखो CO है, और यह है N, मैं सिर्प्राइप bond की बा यह कुछ time बाद अगर इसको कुछ energy मिले या कुछ चीजे मिले तो यह C और N के बीच में आ सकता है, likewise this one, मतब यह ऐसा हो सकता है, CO- हो जाएगा, और यहापर हो जाएगा N, this one, ठीक है, तो इस तरीके का case बन सकता है, कि tight bond ऐसा भी हो सकता है, और ऐसा भी हो सकता है, और यह यह जो electron, pi electron आप show कर रहे हैं, यह double bond वाला, यह double bond पूददा फानता रहता है, कभी CO के बीच में, कभी CN के बीच में, CO, CN, CO, CN, जैसा बेंजीन में होता है, तो इस process को बोलते है resonance, ऐसी process को क्या बोलते हैं, जब दो structure आपस में क्या करें, convert होते रहें, inter convert होते रहें, तो इस resonance हो करेंगा, तो आप इस double bond को ना ही CO के बीच में generally show करते हैं, और ना ही N के बीच में, इसका जो मूल structure कुछ ऐसा नजर करेंगा, CO, N, H, ऐसे show करेंगे, और यहाँ पे यह dot dot करके, ऐसे show करेंगे, दोनों side में, तो इस CN के बीच में single bond है, या partial double bond है, और मैं शुरू में आपको बताया था, जब hybridization बता रहा था, atom बता रहा था, कि अगर carbon double bond बना रहा था, तो उसका hybridization जो है, SP2 होगा है कि SP3 होगा, SP2 होगा, और SP2 होगा, तो वो planar होगा, कि वो non planar होगा, planar होगा, SP3 होता है, तो tetrahedral, SP2 होता है, तो planar, और SP3 होता है, तो linear हो जाता है, अब इसके बाद इस regionating structure में देखो, तो इसमें दो polarity आ रही कि नहीं आ रही है, अरे, देखो न, oxygen negative हो रहा है, तो क्या इसको polarity नहीं बोल सकते है, कि यह polar भी होगा, बोलो, तो यह कैसा होगा, polar भी हो सकता है, planar के साथ, polar भी हो सकता है, वही structure देखो, यहाँ पे भी है, nothing else, यह CO, NH, इसके पास इस तरीके का case बनता है, कैसे, इस nitrogen के पास होता है, lone pair, इस double bond के पास यह condition है, तो यह double bond हो जाता है, और यहाँ पे आ जाता है, MC और N के बीच में double bond, तो it will look like this one, nitrogen positive, और यह oxygen negative, यहाँ पर देखो, यह दोनों charge हो जा रहे है, और जब यह दोनों charge हो रहे है, तो आप इसको क्या कहोँगे, यह polar ही तो है, दो charge जो polarity डेवलप कर रहा है, negative और positive, यह है आपके polarity वाले conditions पे, और इसके बात फिर यह इस तरीके से चलता रहेगा, तो यही case होता है, आपका यह जो carbon यहाँ पर सो कर है, C, जो है, CONH में C वाला जो carbon है, यह carbon कैसा होता है, SP2 hybridized होता है, इसका hybridization SP2 सो करोगे, जिसकी वज़ए से यह जो है वो एक planar है, और साथ में partial positive और partial negative की वज़ए से यह polar भी होता है, तो यह polar है, planar है, SP2 hybridized है, endergonic process की वज़ए से बन रहा है, यह clear हुआ की नहीं हुआ, अरे बोलो भाई, ठीक है, अगर यह clear हुआ, तो जिना से यह question solve करने की process करो, ठीक है, पहला question है, क्या होगा, अब इसमें कई लोगों को cis और trans अभी नहीं समझ में आयोगा, tension मतले न, हो आ जाएगा, देखो, non-planar तो होगा नहीं, planar होगा, यह बोला, but rotates in the three preferred dihedral angles, और यह बोला कि planar, but usually found in trans configurations, we'll talk about this, यह बाला साही होगा, यह three बाला नहीं होगा, two ही होता है, और two कौन होते हैं, we'll talk about this, यह question solve करो, solve कर पाओगे, answer जो होगा, वो हो क्या होगा, देखो, जो restricted rotation होता है, वैसे तो यह भी मैं आपनी बताऊंगा, restriction की बात करें, वो होता है, आपके c o n h के बीच में, इसके bond के बीच में है, तो क्योंकि वही partial double bond होता है, तो वो जो है, इसमें कहाँ प्यार है, c प्राइम और n, यानि कि यह वालगी बीच में होता है, ठीक है, answer b होगा, ठीक है, यह बताओ, अभी मैं उसको explain करूँगा, don't worry, यह किसके लिए पूछ रहा है, energy for hydrolysis की बात कर रहा है, energy for condensation की बात कर रहा है, hydrolysis की बात कर रहा है, hydrolysis की बात, और hydrolysis की energy positive और large होती है न, negative होती है, तो answer incorrect कौन होगा, b, पहला वाला सही है, क्योंकि इन्होंने hydrolysis की बात कर रहा है, यहाँ पे अगर condensation की बात करते तो b सही होता, फिर a गलत हो जाथा, यह ध्यान रहे कि किसकी बात की जा रही है, ठीक है, चलो, तो b incorrect है, और इन्होंने incorrect ही पूछा है, कई बच्चे जो है, जो question आप पढ़ रहे हूँ, कुछ वैसे विध्यार्थी है, जो कि सीदे जो है, Einstein से दिगरी लेके आते, इन्होंने incorrect पूछा है, और b ही incorrect है, क्योंकि इन्होंने hydrolysis की बात करी है, information पहले बता दिया गए, ठीक है, एक यह question है, यह होगा, N and C होगा, ठीक है, अरे हाँ या ना, ठीक है,